Hello friends, welcome to my YouTube channel. Question three का बी पार्ट करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इक्वेशन है n plus twelve is equal to twenty और चार वैल्यूज ट्वेल्व, एट, ट्वेंटी और जीरो दे रखी हैं। इन चार वैल्यूज में से हमें इस इक्वेशन का सॉल्यूशन पता करना है। शुरुआत करते हैं। तो पहले मुझे ट्वेल्व को पुट करना है यहाँ n की जगह, ये n variable है तो हम लिखेंगे put n is equal to twelve और variable मेरा लेफ्ट हैंड साइड में है तो इक्वेशन का लेफ्ट हैंड साइड में लूंगा और ये है n, n की जगह पे ट्वेल्व पुट करना है और आगे प्लस ट्वेल्व लिखा हुआ है। ट्वेल्व में ट्वेल्व प्लस किया तो हो गया है ट्वेंटी फोर। तो लेफ्ट साइड में आंसर आया है ट्वेंटी फोर, लेकिन राइट में ट्वेंटी है। It means left hand side is not equal to right hand side. तो ट्वेल्व तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। अब लेते हैं हम एट को, तो लिखेंगे put n is equal to eight. तो लेफ्ट हैंड साइड लेनी है तो आप इस तरह से लिख के दिखाओगे। लेफ्ट हैंड साइड में ये n की जगह मेरे को एट पुट करना है और आगे प्लस ट्वेल्व लिखा हुआ है। ट्वेल्व में एट प्लस किया तो ये हो गया ट्वेंटी। तो लेफ्ट साइड में ट्वेंटी आया और राइट में भी ट्वेंटी है। It means left hand side is equal to right hand side. तो ये बराबर आ गई है। It means जो एट है ये इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। तो सॉल्यूशन तो मेरे को मिल गया, पहले मैं वही लिख देता हूं। तो इस इक्वेशन का जो सॉल्यूशन है वो है n is equal to eight. अब क्योंकि क्वेश्चन में मेरे को ये भी दिखाना है कि इन चार में से सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है और बाकी के नहीं है, तो फॉर्मेलिटी के लिए मुझे ये जो दो बचे हैं इनको भी पुट करके दिखाना है। अब ले लेते हैं ट्वेंटी को, तो put n is equal to twenty. तो लेफ्ट हैंड साइड लेना है, ये मैंने n की जगह बनाई जहां मुझे ट्वेंटी पुट करना है और आगे प्लस ट्वेल्व लिखा हुआ है इक्वेशन में। ट्वेंटी में ट्वेल्व प्लस किया तो ये आया थर्टी टू। लेफ्ट में थर्टी टू आंसर आया है, राइट में ट्वेंटी है, तो बराबर तो नहीं है। It means thirty two is not equal to right hand side. तो ट्वेंटी इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। अब जीरो को पुट करते हैं, put n is equal to zero. तो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर क्या हो जाएगा, ये मैंने n की जगह बनाई, यहाँ जीरो पुट करना है और आगे प्लस ट्वेल्व लिखा हुआ है। सॉल्व किया, जीरो प्लस ट्वेल्व ट्वेल्व हो गया। अब लेफ्ट में आंसर ट्वेल्व आया है लेकिन राइट में तो ट्वेंटी है, बराबर नहीं है। It means twelve is not equal to right hand side. जब बराबर नहीं है यानी जो जीरो है वो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है।
तो इसमें आपको सॉल्यूशन तो पता करना ही था, प्लस ये भी शो करना था कि बाकी की जो वैल्यूज हैं वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करती हैं। ये बी पार्ट खत्म हुआ, सी पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। Good bye.